Good morning everyone, a very good morning to all of you. Gudiya, अच्छा गुड़िया, मैं आपके कमेंट को देख पा रहा हूँ, एक बार जरा आप बताइए, आप भी देख पा रही हैं मुझे? Good morning everyone, a very good morning to all of you. Gudiya, देख पा रहा हूँ, एक बार जरा आप बताइए, आप भी देख पा रही हैं मुझे? ठीक है, चलिए क्लास की शुरुआत कर देते हैं जल्दी से। तो जैसा कि सीजीएल 2022 की जो डेज हैं वो पास आते जा रहे हैं और मैं उम्मीद कर रहा हूं कि आप लोग बिल्कुल गुड मॉर्निंग ऊर्जा, बिल्कुल ये सोच रहे होंगे कि कैसे क्या प्रिपरेशन की जाए। घबराने की ज़रूरत नहीं है। नाउन टॉपिक हम लोगों ने कर लिया है और अब जो हम लोग करने जा रहे हैं वो प्रोनाउन टॉपिक के क्वेश्चंस हैं, तो दो दिन की क्लास इसकी भी रहेगी। तो प्रोनाउन का ये रहा पहला क्वेश्चन आपके सामने, आप लोग इसे सॉल्व करें, आंसर करने की कोशिश करें। कृति गुड मॉर्निंग, अंशिका, आप सभी लोगों को गुड मॉर्निंग। हाँ, तो इसका आंसर करके मुझे बताएं पहले वाले का क्या होगा। Rohan was driving so rashly that he hit him and also created danger for others. जल्दी से बताएं क्या होगा इसका आंसर। थोड़ी क्लास की शुरुआत है तो हो सकता है कि हम लोग धीरे काम करें ताकि एक फ्लो बन जाए। जब फ्लो बन जाएगा तो फिर ऑटोमेटिकली हमारी स्पीड बढ़ जाएगी। हाँ, वीडियो को जो लोग लाइक नहीं किए हैं जल्दी से लाइक कर दें, शेयर कर दें, अपने जिस भी ग्रुप में जुड़े हुए हैं दोस्तों के साथ शेयर करें। नवनीत आप भी आ गए, गुड मॉर्निंग। और चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो सब्सक्राइब भी कर दें। हिमसेल्फ होगा खुशी, बहुत सही, खुशी का आंसर बिल्कुल सही है। आइए मैं थोड़ा समझा दूं जरा इसे, है क्या प्रोनाउन के केसेस की अगर बात की जाए, केसेस की, तो एक तो मान लीजिए प्रोनाउन लिख ही देता हूं यहाँ पर मैं पूरा प्रोनाउन का। एक होता है आपका सब्जेक्टिव केस प्रोनाउन में, I, we, you, he, she, it, they, ये केसेस आपको याद होंगे मैं जहां तक समझ पा रहा हूं, क्योंकि बहुत बेसिक बातें हैं, याद भी होनी चाहिए आपको। Objective case, me, us, you, him, her, it, them, ये रहा आपका, ठीक है। एक होता है सेल्फ प्रोनाउन वाला केस, सेल्फ प्रोनाउन जिसका नाम आप लोग जानते होंगे, तो इसे हम बोलेंगे myself, our self, not self, it is selves, Your self भी होता है सिंगुलर के साथ, एक रहेगा तो सिंगुलर मतलब एक, your self एक ज्यादा, himself, herself, itself, themselves. ये हमारे केसेस हैं इसके, जो मुझे लगता है कि आपको याद भी होंगे। हम्म, अब है क्या ऑब्जेक्ट की अगर आप बात करते हैं, ऑब्जेक्ट, ठीक है, तो कोई जैसे ट्रांजिटिव वर्ब हो गया या फिर कोई प्रेपोजिशन हो गया, तो अगर किसी ट्रांजिटिव वर्ब या किसी प्रेपोजिशन के बाद कोई प्रोनाउन यूज करते हैं तो उस प्रोनाउन का ऑब्जेक्टिव केस आएगा, यानी कि इसमें से कोई ना कोई केस। ये तब होगा जब सब्जेक्ट एंड ऑब्जेक्ट डिफरेंट होंगे। क्या होंगे? डिफरेंट। लेकिन उस ट्रांजिटिव वर्ब के बाद हम जो प्रोनाउन यूज करेंगे वो रिफ्लेक्सिव प्रोनाउन होगा। रिफ्लेक्सिव प्रोनाउन का मतलब क्या निकला? वही सेल्फ प्रोनाउन। वो तब होगा जब सब्जेक्ट एंड ऑब्जेक्ट दोनों सेम होंगे, यानी कि सब्जेक्ट ने जो काम किया उसका इफेक्ट अगर सब्जेक्ट के ऊपर ही चला गया तो वहां पे हम प्रोनाउन का सब्जेक्टिव सॉरी ऑब्जेक्टिव केस नहीं लिखेंगे, वहां पे बल्कि रिफ्लेक्सिव प्रोनाउन वाला केस लिखेंगे। जैसे मैंने एक एग्जांपल यहाँ पे लिखा इसे समझाने के लिए आपको। हम्म, आई इंजर्ड मी, आप देखेंगे कि इंजर्ड यहाँ पे एक ट्रांजिटिव वर्ब है और ये मी इसका ऑब्जेक्ट है और आई सब्जेक्ट है। तो आप क्या समझ पा रहे हैं यहाँ पे कि आई और मी है। आई और मी की अगर बात की जाए तो आई सब्जेक्ट है और मी क्या है, ऑब्जेक्ट है। दोनों सेम फैमिली के हैं। तो जब दोनों सेम फैमिली के होंगे, सब्जेक्ट और ये ऑब्जेक्ट इसका जो भी होगा, और जब दोनों अलग अलग हो, जब दोनों सब्जेक्ट और ऑब्जेक्ट अलग अलग है तब तो आप ऑब्जेक्टिव केस यूज करिए। जब दोनों सेम फैमिली के हो जाए तब आप ऑब्जेक्टिव केस मत यूज करिए, रिफ्लेक्सिव प्रोनाउन यूज करिए, सेल्फ प्रोनाउन। यानी कि मी गलत है, यहाँ क्या होना चाहिए, my self. और इसके मीनिंग क्या होगी, मैंने जो काम किया उसका प्रभाव मेरे ही ऊपर पड़ गया। ठीक है, तो अब आते हैं अपने क्वेश्चन पे। हम लोग यहाँ पे यहाँ देखें, Rohan was driving so rashly that he hit. Subject है, वर्ब है, ऑब्जेक्ट है। आप देखेंगे कि सब्जेक्ट और ऑब्जेक्ट दोनों सेम फैमिली के हैं। तो मोहन ने जब हिट किया तो किसे हिट किया, खुद ही को हिट किया। तो खुद को हिट किया मतलब सब्जेक्ट ने जो काम किया उसका इफेक्ट उसी के ऊपर पड़ गया। तो यहाँ पे ये हिम नहीं आएगा, ये हिमसेल्फ आएगा। मैं ये उम्मीद करता हूँ कि आपको समझ में आया होगा। तो ये रहा example number one. Example number two का आंसर करें। Shilpa good morning, good morning Shilpa, जल्दी से आंसर करें इसका। दूसरे वाले का भी आंसर कर दें। दूसरे वाले में क्या होगा, जो लोग भी देख रहे हैं यहाँ पे दूसरे क्वेश्चन का आंसर करें। गुड़िया शर्मा, क्या हो गया भाई? नवनीत, आपका आंसर सही है। हाँ, दूसरे वाले का answer, Rahim failed in the examination and he admitted that he was responsible himself for his failure. हम्म, खुशी ने बिल्कुल सही आंसर किया। आइए मैं आपको समझाता हूं अब। ये जो सेल्फ प्रोनाउंस होते हैं, सेल्फ या सेल्व्स, इससे आप लोग नोट भी कर लीजिएगा, जैसे my self, your self या your selves, आगे जो भी हो, इनको in general it has got two positions. कौन कौन सी? या तो सब्जेक्ट होगा या उसके बाद ट्रांजिटिव वर्ब होगा और तब ये आएंगे। और जब ये ट्रांजिटिव वर्ब के बाद आएंगे तो इनका नाम होगा रिफ्लेक्सिव प्रोनाउन। चूंकि मैं ये वाली जो प्रैक्टिस क्लास चल रही है ये CGL 2022 के प्री को टारगेट करके की जा रही है, यानी प्रैक्टिस क्लास है, तो मैं ये मान के चल रहा हूँ कि बेसिक बातें आपको पता होंगी। तो इसके बाद मतलब इसका मतलब ये होगा सब्जेक्ट ने जो काम किया है इसका प्रभाव इसी को। अच्छा, यहाँ पे जो रिफ्लेक्सिव प्रोनाउन है इसके हिंदी में मीनिंग होती है स्वयं को या खुद को। खुद काम किया, प्रभाव पड़ गया। जैसे एक एग्जांपल लिख दिया, I hit my self, ये ट्रांजिटिव वर्ब है और ये इसका रिफ्लेक्सिव प्रोनाउन है जो कि यहाँ पे ऑब्जेक्ट का काम कर रहा है। इसकी हिंदी मीनिंग क्या होगी? मैंने खुद को या स्वयं को चोट पहुंचाया। तो अगर आप इन सेल्फ प्रोनाउन को वर्ब के बाद लिखते हैं, हम्म, अगर आप इन सेल्फ प्रोनाउन को वर्ब के बाद लिखते हैं तब तो इनका नाम होगा रिफ्लेक्सिव प्रोनाउन। और इन रिफ्लेक्सिव प्रोनाउन की हिंदी मीनिंग होती है स्वयं को या खुद को, यानी सब्जेक्ट ने जो काम किया उसका प्रभाव सब्जेक्ट के ऊपर ही पड़ गया। एक दूसरा केस भी इसका हो सकता है, वो ये है कि अगर आप एक स्ट्रक्चर ये है कि सब्जेक्ट होगा और तब जब ये सेल्फ प्रोनाउन आएंगे तो वहां पे इसका नाम हो जाएगा एम्फेटिक PRONOUN, एम्फेटिक PRONOUN, और इसके बाद कोई वर्ब है। यहां पे एम्फेटिक प्रोनाउन का मतलब होता है जोड़ देने वाले शब्द, इसका मतलब होता है स्वयं या खुद, जैसे आपने लिखा। अच्छा, एक दूसरा केस इसका यह भी हो सकता है कि सब्जेक्ट है, वर्ब है, ऑब्जेक्ट है, ऑब्जेक्ट के बाद आपने लिखा है, जैसे I cook food Myself, subject verb object, यहाँ क्या बना ये एम्फेटिक प्रोनाउन, यानी कि मैं खुद खाना पकाता हूँ। जब आपको ये बोलना हो मैं खुद खाना पकाता हूँ, क्या लिखा हुआ है? जब रिलेटिव प्रोनाउन होता है, अच्छा ठीक है, आप गुड़िया का आंसर कर रही हैं खुशी। हम्म, इसी को आप चाहें तो इसी सेंटेंस को ऐसे भी लिख सकते हैं, I myself cook food, ये सब्जेक्ट है, सब्जेक्ट के बाद सेल्फ प्रोनाउन आएगा तो इसका नाम हो जाता है एम्फेटिक प्रोनाउन, ठीक, एम्फेटिक प्रोनाउन। तो ये दो बातें ध्यान रखनी है कि जो सेल्फ प्रोनाउंस होते हैं उनको या तो आप सेंटेंस में वर्ब के बाद रखें, हम्म, वर्ब के बाद रखने का मतलब ये होगा कि सब्जेक्ट ने जो काम किया उसका प्रभाव उसी के ऊपर पड़ गया और उसे हम हिंदी में बोलेंगे स्वयं को या खुद को। या तो आप उस सेल्फ प्रोनाउन को ऑब्जेक्ट के बाद रख दें, वर्ब के ऑब्जेक्ट के बाद, या सब्जेक्ट के बाद। यहाँ पे क्या बनेगा कि सब्जेक्ट ने जो काम किया उसका प्रभाव उसी के ऊपर पड़ गया है, ठीक है, एंटीसीडेंट। चलिए बढ़िया है। अब हम आते हैं इसमें आगे अपने क्वेश्चन पे। यहाँ दिया है कि रहीम सब्जेक्ट है, ये फेल हो गया एग्जाम में, एंड ही एडमिटेड, इसने क्या स्वीकार किया, that he was responsible himself. अब ये जो हिमसेल्फ आया ये सेल्फ प्रोनाउन है। हम्म, अब ये सेल्फ प्रोनाउन कैसे आप यूज कर रहे हैं सेंटेंस में, एम्फेटिक की तरह या रिफ्लेक्सिव की तरह? अभी दोनों में कोई नहीं यूज हुआ है। राकेश गुड मॉर्निंग। क्योंकि अगर ये एम्फेटिक होता तो या तो ऑब्जेक्ट के बाद होता है तो सब्जेक्ट के बाद। तो चूंकि यहाँ पे ही सब्जेक्ट है, ये जो वॉज लिखा गया ये लिंकिंग वर्ब है, लिंकिंग वर्ब है तो इसका ऑब्जेक्ट तो होगा नहीं। जब ऑब्जेक्ट है नहीं तो फिर ये यहाँ लिखा नहीं जा सकता। चूंकि ये एक्शन वर्ब है नहीं तो वर्ब के बाद भी नहीं होते, गलत हो गया। तो एक ही ऑप्शन बचता है सब्जेक्ट के बाद, यानी ये सेंटेंस होना चाहिए कि ही हिमसेल्फ, वो जो हिमसेल्फ वहां लिखा है वो यहाँ होना चाहिए ही हिमसेल्फ, वो खुद है ना। रहीम जो है एग्जाम में फेल हो गया और उसने स्वीकार किया कि वो खुद जिम्मेदार था फॉर his failure, अपनी असफलता के लिए। तो हिमसेल्फ की जगह जो यहाँ लिखी गई है ये यहाँ सब्जेक्ट के बाद होनी चाहिए। यहाँ पे एम्फेटिक प्रोनाउन की तरह इसको ट्रीट करना पड़ेगा। मैं ये उम्मीद कर रहा हूँ समझ पा रहे हैं आप लोग। एग्जाम्पल नंबर थ्री को बताएं। I and Neelu went to market for purchasing but after coming home we forgot which was my packet and which was her. क्या होगा आंसर करें इसका, जो लोग भी बच्चे लाइव हैं बताएं। हाँ जी कर दें आंसर, और वीडियो को लाइक करें जल्दी से। अगर आपने लाइक नहीं किया तो लाइक भी कर लें।
दिक्कत हो रही है क्या आंसर करने में? नीलू एंड आई हर्स, बिल्कुल सही। अब देखिए सबसे पहली बात तो ये है कि इस सेंटेंस में आई एंड नीलू दिया हुआ है, एक एरर तो यहीं पे है, क्योंकि इस सेंटेंस की अगर बात की जाए तो सीक्वेंस का भी तो एरर है, क्योंकि यहाँ पे क्या दिया हुआ है, आई एंड नीलू को went to market for purchasing but, ऐसा इनके हिसाब से क्या नाम है, खुशी ने जो आंसर किया है। And after coming home we forgot which was my. अच्छा मार्केट गए, तो जब मार्केट गए, मार्केट में जाने के बाद जो है कि कुछ सामान वामान खरीदें, उसके बाद जब घर आए तो ये भूल गए कौन सा पैकेट किसका है। तो मार्केट जाना कोई गड़बड़ काम तो है नहीं, ठीक काम ही है। तो ये पहली बात है, सीक्वेंस आपका ऐसे होना चाहिए था नीलू एंड आई। लेकिन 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 आगे देखें, ये sentence A B C D part में डिवाइडेड है। हमें इसमें ध्यान देना है कि आ, क्या कहीं कोई और एरर तो नहीं उठाना किसी एक कोई है, तो वो तो एक बार एक्सेप्ट एक्सेप्टेबल हो भी जाएगा। लेकिन अगर आप इसकी बात करें कि which was my packet and which was her, तो दिक्कत यहाँ पे पता है क्या है कि वहाँ पे लिखा गया है माई पैकेट, तो यहाँ पे भी होना चाहिए था उस लड़की का पैकेट, हर पैकेट। तो हर पैकेट अगर आपको रेफर करना है, हर पैकेट, तो her packet is equal to hers, hers. तो जहाँ पे ऑब्जेक्टिव के साथ आपने लिखा है इसे लिखना पड़ेगा हर्स। हर्स का मतलब हो गया उसका पैकेट। तो जो ऑप्शन इसमें बनेगा आपका वो बनेगा option number C. Option number B गलत है गुड़िया, थर्टी वन का पेयर होगा, हाँ अच्छा थ्री वन का पेयर, ठीक है। तो यहाँ तो सही हो गया, यहाँ सही मानना पड़ेगा क्योंकि वो जो है बिगर एरर है, वो इससे बड़ा एरर है, तो जो ज़्यादा बड़ा होता है उसको हम जो है चूज करते हैं। आगे आ जाइए, एग्जाम्पल नंबर ये क्या आ गया, यहाँ आइए फोर पे आ जाइए आप। एग्जाम्पल नंबर फोर पे, some is so perfect in their work that they don't need others others help. हाँ ठीक है, एग्जाम्पल नंबर फोर आंसर करें आप इसे। गुरुजी ऑनलाइन की यही प्रॉब्लम होती है, नेट ही नहीं चलता है। हाँ ये दिक्कत तो होती है भाई। आंसर करें आप लोग। आंसर नहीं कर पा रहे आप लोग, क्या बात है, क्वेश्चन टफ हो गया क्या थोड़ा? आंसर तो करना चाहिए।
हम्म, आइए मैं बताता हूं। सर जी शायद हिज होगा, आइए चेक कर लेते हैं। देखिए है क्या, अगर आप इस सेंटेंस को ध्यान से देखें तो यहां लिखा है सम, यहां लिखा है देयर, यहां लिखा है दे, है ना। देयर लिखे होने का मतलब ये है कि जो सब्जेक्ट है ये प्लूरल है, प्लूरल है। सम मतलब कुछ लोग, अगर सब्जेक्ट प्लूरल है तो इसकी जगह पे क्या बनेगा, are. Some are so perfect. समझ नहीं आ रहा? समझ में आया आपको? हर होगा, गलत है खुशी इस बार। Some are so perfect in their work, कुछ लोग अपने काम में इतने परफेक्ट होते हैं, इतने अच्छे होते हैं, दैट कि they don't need others help, कि उनको किसी दूसरे की हेल्प की जरूरत नहीं पड़ती है। ठीक है खुशी, आ गया आंसर। एग्जाम्पल नंबर फाइव का आंसर करें। Ram wants everything in an absolute way but nothing are despotic in this world. <clears throat> इसको जरा देख लें आप लोग, चार पांच सेकंड का समय ले लें। देखिए जो इनडेफिनिट प्रोनाउंस होते हैं हमारे, इनडेफिनिट प्रोनाउंस, इनका नाम जानते होंगे आप लोग, someone, somebody, no one, nobody, anyone, anybody, something, nothing, anything, everything, etcetera. ये जो प्रोनाउंस मैंने यहाँ पे लिखे हैं ये सारे के सारे प्रोनाउंस सिंगुलर कंसीडर किए जाते हैं। अगर ये सिंगुलर कंसीडर किए जाते हैं तो एक बात तो तय है कि फिर इनका जो वर्ब आएगा वो सिंगुलर होगा। तो क्लियर है, नथिंग लिखा है तो आर के प्लेस पर क्या बन जाएगा, ये इज हो जाएगा। What about example number six? Few of him agree with the suggestion that was given by the MD. Few of him, जो भी सब्जेक्ट है वो सहमत हैं, विद द सजेशन, उस सुझाव से, दैट वाज गिवन, जो दिया गया था, बाय द एमडी, एमडी के द्वारा जो सुझाव दिया गया था उनमें से ये लोग सहमत हैं। तो जरा जल्दी बताएं। अच्छा समझ नहीं आ रहा, जब मैं बता रहा हूं तो समझ आता है, अच्छी बात है समझ आ जा रहा है, इसलिए तो ये प्रैक्टिस कराई जा रही है। हाँ चलें इसको जरा देख करके बताएं क्या होगा। ऐसे एग्जाम्पल्स हम लोगों ने पहले किए हैं, नाउन वाले क्लास में किए हैं। अब आप मेरी बात समझिए, मैंने नाउन में क्या बताया था, देखें किसी का आंसर आ रहा है। अग्रीज कैसे आएगा? अग्रीज नहीं आएगा राकेश, मेरी बात समझें। ये ऑफ क्या है? टोटल है, सॉरी ये आपको टोटल और पार्ट को जो है फ्रैक्शन जो है उसको जोड़ने वाला जो है कि ये प्रेपोजिशन होता है। तो यहाँ जो लिखा गया है टोटल है, यहाँ जो लिखा है पार्ट है। तो आपको याद होगा मैंने ऐसा कुछ बताया था, वन ऑफ के बाद जो कोई भी नाउन में बताया था, नाउन या प्रोनाउन आएगा वन ऑफ के बाद, ये हमेशा प्लूरल होगा। वन ऑफ के बाद जो कोई भी आएगा। अब है गुड मॉर्निंग, तो अब यहाँ एक हो, दो हो, फ्यू हो, मेनी हो, कुछ भी हो, क्या फर्क पड़ता है? इसके बाद जो टोटल आएगा वो प्लूरल फॉर्म में ही आएगा। तो हिम की जगह यहाँ पे क्या करना पड़ेगा? देम करना पड़ेगा। Few of them agree with the suggestion, मतलब वहाँ कई सारे लोग हैं, उनमें से न के बराबर लोग सहमत हैं उस सजेशन से जो किसके द्वारा दिया गया था, एमडी साहब के द्वारा दिया गया था। ठीक है, चलें आगे बढ़ते हैं। These kind of things are not proper, not proper to change at such an initial stage, such an initial stage. इसका आंसर करें आप लोग। हाँ, waiting for your comments. These kind, देखिए होता क्या है, दिस हो गया, दैट हो गया, इनके साथ हम यूज करते हैं सिंगुलर काउंटेबल नाउन। These हो गया, दोज हो गया, इसके बाद हम यूज करेंगे प्लूरल काउंटेबल नाउन। तो दिस और दैट के साथ singular countable noun. Shubham good morning. And these और दोज के साथ यूज करेंगे प्लूरल काउंटेबल नाउन। तो दीज आ गया, तो यहाँ पे काइंड, काइंड नहीं होगा, दीज के साथ क्या चाहिए, प्लूरल काउंटेबल नाउन। ये हमारा होना चाहिए काइंड्स। अब जाके सही बनाइए, option number A, these kinds. खुशी बिल्कुल सही आंसर है। अब मैं ये चाहूंगा कि आप लोग एग्जाम्पल नंबर एट का आंसर करें। You must forget the person who you help in your need. इसका जरा आंसर करके बताएं क्या होगा। थोड़ा सा समय लगेगा इस एग्जाम्पल को समझने में आपको, लेकिन मैं समझाऊंगा इसे। नवनीत, खुशी, गुड़िया, शुभम, राकेश, अभय, आंसर करें आप लोग इसे। अच्छा, नेट नहीं चल रहा गुड़िया का, कोई बात नहीं, वीडियो रिकॉर्डेड रहेगी, बाद में देख लीजिएगा। हु नहीं होगा, ठीक है, I check करते हैं इसे।
सब्जेक्ट है, मस्ट फॉरगेट वर्ब है, पर्सन ऑब्जेक्ट है। You must forget the person, आपको उस व्यक्ति को भूल जाना चाहिए, ठीक है। You last में आएगा। अब देखिए है क्या, हाँ ये जो दिया है हु, इसी का नाम है रिलेटिव प्रोनाउन। अगर रिलेटिव प्रोनाउन है तो इसका क्या बनेगा, एंटीसीडेंट। अगर ये रिलेटिव प्रोनाउन है तो जो पर्सन क्या बनेगा, एंटीसीडेंट। ये पर्सन इस आगे आने वाले वर्ब के लिए ही यूज हुआ है जो एंटीसीडेंट है। अब अगर ये वर्ब है इसी के लिए वो एंटीसीडेंट आया है तो इस एंटीसीडेंट के लिए क्या बनना चाहिए आपका, वो या तो सब्जेक्ट आना चाहिए या तो वो ऑब्जेक्ट होना चाहिए। अब हम देख रहे हैं कि इस सेंटेंस का सब्जेक्ट ऑलरेडी आ चुका है। अगर इस सेंटेंस का सब्जेक्ट ऑलरेडी आ चुका है तो अब वो सब्जेक्ट नहीं हो सकता, उसे इसका ऑब्जेक्ट बनना पड़ेगा। अगर उसको इसका ऑब्जेक्ट बनना पड़ेगा तो फिर जाहिर सी बात है कि जो रिलेटिव प्रोनाउन आपने हु लिखा हुआ है ये क्या बनना चाहिए, हु। मान लेते हैं आपने ये अरेंजमेंट कर दिया। अगर आपने ये अरेंजमेंट कर दिया तो जरा इसका मतलब देखिएगा। अब you must, अच्छा ये सेंटेंस भी ग्रामेटिकली थोड़ा टाइपिंग एरर हो गया, यहाँ पर नॉट भी होना चाहिए। You must not forget the person, फिलहाल गलत हो ही गया है सेंटेंस, ये दो, दो पार्ट में एरर है, लेकिन हम इसे सही कर लेते हैं। सही करने के बाद चेक कर लेते हैं सही होगा कैसे। You must not forget the person, तुम्हें उस व्यक्ति को बिल्कुल नहीं भूलना चाहिए तुम हेल्प करते हो जिसकी तुम्हारी जरूरत में। मतलब ये कहना ये चाह रहा है कि तुम्हें उस व्यक्ति को नहीं भूलना चाहिए जिस व्यक्ति की मदद तुम करते हो अपनी जरूरत में। ऐसा तो एक लॉजिकल सेंटेंस हो जाएगा। सही होना चाहिए क्या कि उस व्यक्ति को तुम्हें बिल्कुल नहीं भूलना चाहिए जो व्यक्ति तुम्हारी मदद करता है तुम्हारी जरूरत में, यानी कि जिसने तुम्हारी मदद की है तुमको उसको नहीं भूलना चाहिए। तो यानी कि ये जो व्यक्ति है, ये व्यक्ति जो है आपका, इसका क्या होना चाहिए, सब्जेक्ट होना चाहिए। जब ये इसका सब्जेक्ट होना चाहिए तो जो ये हुम लिखा है ये गलत है, यहाँ पे हु ही रहेगा। लेकिन मुद्दा ये है कि ये जो हु है ना, ये होना चाहिए हेल्प का सब्जेक्ट, तो ये होना चाहिए था वर्ब ऐसे who helps, और ये जो लिखा है यू, वो ये यहाँ आना चाहिए, who helps you in your need. ये रहा हमारा सेंटेंस। Who help नहीं खुशी, who helps होगा। You must not forget the person, उस व्यक्ति को तुम्हें नहीं भूलना चाहिए जो व्यक्ति मदद करता है तुम्हारी, तुम्हारी जरूरत में, ठीक है। हाँ, who helps होगा, शुभम बिल्कुल सही। अब आप लोग आ जाइए एग्जाम्पल नंबर 9 पे। Both the girls were very sad over the death of their only brother, but they consoled one another. Console मतलब होता है आपका सांत्वना देना किसी को, to make somebody calm, encouraged. Answer please Anurag. Who helps you आ गया खुशी। 9 का ईच अदर, बिल्कुल सही बात है। आपको पता होगा रेसिप्रोकल प्रोनाउंस के बारे में, दो होते हैं, one is each other and the second one is one another. Each other की अगर बात की जाए तो ये फॉर टू, जब दो लोग रहेंगे केवल तभी आएगा। वन अनदर की बात की जाए तो ये बनेगा मोर देन टू के लिए। तो आप यहां देखें क्या दिया हुआ है, both the girls were very sad, दो ही, दो बहनें थी, दो ही है ना, over the death of their only brother, इकलौता भाई था, वो भाई की डेथ हो गई तो दोनों के दोनों बहनें जो है बहुत सैड थी। ये दे लगा हुआ है बोथ के लिए, बोथ द गर्ल्स के लिए, दो लोग हैं। जब दो लोग के लिए यूज करते हैं तो प्रोनाउन वन अनदर नहीं होता है। हिंदी इसकी मीनिंग आपस में या परस्पर है। रानू सिंह आप भी आ गई, गुड मॉर्निंग। ईच, ये होना चाहिए आपका ईच अदर, ठीक है। और करते हैं क्वेश्चन इस पे, question number ten. Question number ten पे आ जाएं आप लोग। Ram and Shyam are brothers but he quarrels on trifles. Trifles का मतलब होता है छोटी मोटी बातें, मतलब जो चीजें बहुत इंपॉर्टेंट ना हो। ईच अदर, अनुराग बिल्कुल सही। Ram and Shyam are brothers but he quarrels on trifles and seldom agree on the point. Seldom agree on the point. इसका आंसर करें। Ram and Shyam are brothers but he quarrels on trifles and seldom agree on the point. क्या बात है शुभम, सही पकड़ा आपने। ये राम एंड श्याम दो लोग हैं, दोनों भाई हैं, बट लिखा है ना ऑन ट्राइफल, तो झगड़ा करेगा कोई तो अकेले तो करेगा नहीं, अपने आप से, आपस में करेंगे लोग, तो वो दोनों झगड़ा करते हैं। दो लोग हैं, प्लूरल है, तो प्लूरल के लिए ही नहीं लगेगा, दे लगेगा, दे होगा ना। बिल्कुल सही बात है, बिल्कुल सही आंसर है राकेश और शुभम, आप दोनों लोगों के। अच्छा राकेश तो पहला वाला ही है ना। सर जी ईच अदर और वन अनदर में डिफरेंस बता दीजिए प्लीज। देखिए होता क्या है ना, बता देता हूँ मैं आपको डिफरेंस। इसका डिफरेंस ये है, पीछे आ जाते हैं, जब दो लोग हों, जैसे मान लेते हैं कि ए है और बी है, दो पर्सन है हमारे, ठीक है। अच्छा ईच अदर और वन अनदर दोनों के दोनों म्यूचुअल रिलेशन को शो करते हैं, म्यूचुअल रिलेशन को, म्यूचुअल रिलेशन, इसी को हिंदी में कहते हैं आपस में या परस्पर। आपस में या परस्पर का सेंस देने के लिए ईच अदर और वन अनदर दोनों का यूज करते हैं। तो मुद्दा यह है कि अगर दोनों की मीनिंग सेम है तो हम कब ईच अदर यूज करेंगे और कब वन अनदर यूज करेंगे। जब दो लोग हों, जैसे कि ए और बी है ना, दो लोग, ये दोनों लोग, ये दोनों लोग आपस में बात कर रहे हैं तो हम ये बोलेंगे both of them are talking to each other, one another गलत हो जाएगा। मान लेते हैं दो से ज्यादा है, मैंने बोला कि सारे के सारे लोग एक दूसरे को हेल्प कर रहे हैं, तो अब यहाँ पे क्या होगा, all of them are helping each other गलत हो जाएगा, वन अनदर हो जाएगा, ठीक है। मुझे लगता है कि समझा पाया मैं इसे। अब आप लोग आ जाइए एग्जाम्पल नंबर इलेवन पे। इलेवन में क्या किया अनुराग, ही सिंगुलर के साथ आएगा, यहाँ दो लोग हैं तो, that's why यहाँ दे आएगा। बिल्कुल सही अनुराग, आंसर सही है आपका। अब आप लोग एग्जाम्पल नंबर इलेवन का आंसर करें। इलेवन, The jury, jury मतलब क्या होता है? ग्रुप ऑफ जजेस, अग्रीड टू पनिश, सहमत हो गई सजा देने के लिए, फॉर आर्सन, मतलब जो हथियार वगैरह आर्सन वगैरह रखे हुए हैं उसके लिए सजा देने को तैयार थी। एंड सेंटेंस्ड हिम, कोई बंदा है उसको सजा, सेंटेंस समबडी, उसका मतलब सजा सुनाना, सजा सुनाया टेन इयर्स रिगरस इम्प्रिजमेंट, मतलब दस साल का जो है एक बहुत ही कठिन सजा सुनाया। And ordered superintendent of police, jail के जो सुपरिटेंडेंट हैं उनको आदेश दिया टू एग्जीक्यूट देयर ऑर्डर्स। अब कुछ कलेक्टिव नाउन्स होते हैं, कलेक्टिव नाउन समझते हैं आप लोग? कलेक्टिव नाउन्स है ना ये। अगर मैंने कलेक्टिव नाउन्स की बात की यहाँ, तो जैसे क्लास हो गया, आ, और क्या लिख दें यहाँ पे, फैमिली हो गई, ये सब कलेक्टिव नाउन्स हैं। टीम हो गया, ऑडियंस हो गया, ज्यूरी हो गया, एटसेट्रा कर लेते हैं। तो मुद्दा यह है कि जब इन कलेक्टिव नाउन्स को कलेक्शन की तरह यूज किया जाता है, जब इन कलेक्टिव नाउन्स को कलेक्शन की तरह यूज किया जाता है, तब ये कलेक्टिव नाउन्स जो हैं हमारे, ये सिंगुलर की तरह ट्रीट होते हैं, सिंगुलर। और अगर इनसे इनके मेंबर्स को रेफर कर दिया जाए तब ये प्लूरल होंगे, तो वर्ब भी प्लूरल, प्रोनाउन भी प्लूरल। इस सेंटेंस में बोला यह गया है कि ज्यूरी अग्री हो गई, तो मान लेते हैं कि तीन जजेस हैं, ये किसी पर्टिकुलर टॉपिक पे अग्री किए, तो अब इनका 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 ओपिनियन तो सब मैच कर गया। जब मैच कर गया तब ये बन गया कलेक्टिव, और अगर ये बन गया कलेक्टिव तो इनका जो वर्ब है वो भी सिंगुलर होगा और जो प्रोनाउन है वो भी सिंगुलर ही होगा। तो जितने भी कलेक्टिव नाउन्स होते हैं वो सारे के सारे जो कलेक्टिव, हाँ बिल्कुल यूनानिमस रानू, सारे के सारे जो कलेक्टिव नाउन्स होते हैं उनके साथ प्रोनाउन वो वो नॉन लिविंग माने जाते हैं। जितने भी कलेक्टिव नाउन हैं, कलेक्टिव नाउन्स नॉन लिविंग माने जाते हैं और सिंगुलर होते हैं, जबकि कलेक्टिव नाउन्स के जो मेंबर्स हैं वो नॉन लिविंग लिविंग दोनों हो सकते हैं। जैसे क्लास की बात की जाए, क्लास क्लास हमारा क्या है, कलेक्टिव नाउन है, collective noun is always considered non living. इसके मेंबर्स कौन है आपके, स्टूडेंट्स हैं, तो स्टूडेंट्स तो लिविंग ही होते हैं। अब आपने बोला बंच ऑफ कीज, बंच तो कलेक्टिव है, लेकिन इसके जो मेंबर है जिनसे मिल करके बना है वो नॉन लिविंग है, कीज हो गया है ना। तो ये समझना है आपको कि जितने भी नॉन लिविंग नाउन्स होते, जितने भी कलेक्टिव नाउन्स होते हैं, अगर कलेक्टिवली यूज किया है तो वो नॉन लिविंग माने जाएंगे, इसलिए प्रोनाउन उनके साथ आएगी it family. Members की बात करेंगे तो लिविंग नॉन लिविंग दोनों हो सकते हैं, but they are considered plural, और अगर वो प्लूरल हैं तो उनके साथ जो हम प्रोनाउन यूज करेंगे वो दे यूज करेंगे। तो अब यहाँ पे क्या बन गया आपका, ये जब अग्रीड हो गए हैं, सुपरिटेंडेंट को आदेश दिया है, तो जाहिर सी बात है कलेक्टिवली लिया गया डिसीजन ही होगा, तो ये बनेगा इट्स, है ना, पजेसिव एडजेक्टिव वाला its. What about example number twelve?
शुभम, एक क्लास फ्रेजल वर्ब का क्लास चला दीजिए अगर टाइम हो तो। हाँ चला देंगे उसको भी। अभी यार थोड़ा प्रैक्टिस वगैरह कर रहे हैं ना अभी, जैसे कि ये अभी जब एग्जाम शुरू हो जाएंगे तो प्रैक्टिस वाली क्लास रुक जाएगी। फिर फिर इसके बाद अभी चूंकि समय हमारे पास एग्जाम के लिए बच्चों के पास कम है, इसलिए दिन में चार क्लासेस कर दिया है, फोर आवर्स, सुबह सवा आठ, फिर सवा ग्यारह, फिर शाम को सवा चार, फिर रात को सवा दस, ताकि सारे टॉपिक ज़्यादा से ज़्यादा कवर हो जाएं। जिस बच्चे का जो छूटा हो या जिसमें जो इंटरेस्टेड हो अपना वो पढ़ ले। ठीक है। कृति ने कहा सी, बारहवें का सी, आइए देख लेते हैं। Urmi, sorry Neha and Urmi are sisters, they live together, वे दोनों लोग साथ रहते हैं। ईट टुगेदर, साथ साथ खाते हैं। स्लीप टुगेदर, साथ साथ सोते हैं। एंड गो टू, हर स्कूल नहीं होगा, जब दोनों की बात हो रही है और दे लगा हुआ है तो जो सब जो सब्जेक्ट हो गया प्लूरल हो गया, जब प्लूरल हो गया तो यहाँ पे हर नहीं होगा, यहाँ पे क्या बन जाएगा, ये देयर होगा। ठीक है, देयर। मुझे लगता है कि आप इसको समझ गए हैं, इसका सही आंसर किए थे आप लोग सी, यानी इसके एरर किसमें है, सी में है। अब हम आते हैं एग्जाम्पल नंबर थर्टीन में। Each man and each boy has to perform this role nicely. <laughs> ये मुझे लगता है राकेश बड़ा ही सिंपल क्वेश्चन है, अगर आपने ध्यान दे दिया तब तो कर पाएंगे, नहीं ध्यान दिया तो फिर कर नहीं पाएंगे। बहुत बहुत ही छोटा सा एरर है इसमें, बच्चों जैसे कहते हैं ना बच्चों वाला एरर, कुछ उस टाइप का, लेकिन जनरल शायद आपका ध्यान ना जा पाए। क्या बात है, खुशी का ध्यान तो चला गया। आप लोगों को पता होना चाहिए कि जो ईच है ईच और जो एवरी है, जब ये डिटर्मिनर की तरह यूज होते हैं तो इनके साथ जो नाउन आता है वो सिंगुलर काउंटेबल नाउन, जो वर्ब आएगा वो भी सिंगुलर का वो वो भी सिंगुलर ही होगा वर्ब, और जो प्रोनाउन आएगा, प्रोनाउन अगर आगे कहीं हमें यूज करना हो इसके लिए तो या तो ही फैमिली आएगी या फिर she family आएगी। इन्हीं दोनों में से कोई एक फैमिली का यूज करेंगे इसमें हम, ही फैमिली या फिर she family. तो आप देख सकते हैं यहाँ पे कि ईच लिखा है, ईच के साथ जो नाउन आया है men, which is a plural countable noun. So we cannot use a plural countable noun with each or every. So men should be replaced with man. What about example number 14? Every clerk and every officer has to come. हाँ देखिए फिर वही आया, एवरी के साथ आपका सिंगुलर है, कोई प्रॉब्लम नहीं। एवरी ऑफिसर आया सिंगुलर है, कोई प्रॉब्लम नहीं। हैज वर्ब सिंगुलर आ गया, सही है। अब यहाँ देयर आ गया, जब देयर आ गया तो गलत है, प्रोनाउन तो सिंगुलर ही चाहिए। बात यह आ रही है कि हम यहाँ पे ही फैमिली भी लगा सकते हैं और सी फैमिली भी लगा सकते हैं, तो हम लगाएं कौन सा? हम ही फैमिली भी लगा सकते हैं, she family भी लगा सकते हैं, तो इसमें आखिर हम लगाएं कौन सा? तो इसमें लगाने का जो पर्पज़ है वही है कि अगर हमें जेंडर ना पता चले, जैसे क्लर्क एक कॉमन जेंडर है, पता नहीं चला लड़की है कि लड़का है। In the same way We can talk about every officer. Officer में भी हमें पता नहीं चल रहा है कि whether we are talking about a boy और a girl. So in such a situation जहां पर कि आप समझ नहीं पा रहे हैं क्या है, तो वहां पे ही फैमिली प्रीफर करेंगे। तो यहाँ जो ये देयर है that should be his office. ठीक है, एग्जाम्पल करें। शुभम क्या लिखते हैं, सर हम सब आपके स्टूडेंट्स हैं, हमारे एरर गलत नहीं हो सकते। अच्छा शुभम, बहुत बढ़िया है, थैंक यू वेरी मच इस भरोसे के लिए, इस कॉम्प्लीमेंट के लिए। लेकिन यार एरर गलत तो होंगे, अभी तो इजी एग्जाम्पल चल रहे हैं, क्योंकि लर्निंग का जो स्कोप है वो कभी बंद नहीं होता, वो एक ओपन स्कोप होता है कि life is an ongoing process and one learns till one dies. जब इंसान तब तक सीखता ही रहता है जब तक वो उसकी डेथ ना हो जाए। तो अभी कर ले रहे हैं अलग बात है, लेकिन और टफ क्वेश्चंस आएंगे तो वहाँ थोड़ी दिक्कतें आ सकती हैं। सौ में से एक ही गलत होगा, लेकिन हो भी सकता है, ऐसा नहीं है कि गलत नहीं होगा। आइए आगे देखते हैं इसमें। फिफ्टीन, आइदर लिली और Meenu should have gone there and should have placated. Placated मतलब होता है किसी को शांत कर देना। प्लैकेटेड देयर अनॉयड फ्रेंड, किसी के गुस्से को शांत कर देना मतलब जो प्लैकेटेड आ गया। जरा इसका आंसर करें तो क्या होगा मेरे दोस्तों, अच्छे एग्जाम्पल्स हैं। हाँ शुभम देखें, जैसे कि कंजंक्शन है हमारे आइदर और नाइदर नॉर और नॉर, मान लेते हैं ये ऐसे है, एक सब्जेक्ट यहाँ होगा, subject two, subject one, subject two, subject one, subject two, subject one, subject two, पढ़ा होगा आप लोगों ने प्रोनाउन में इसे। तो कभी भी दो सब्जेक्ट अगर आइदर और नाइदर नॉर या और नॉर से जुड़े हुए हों तो याद रखिएगा कि जो वर्ब होगा ये किसके अकॉर्डिंग है, वर्ब एंड प्रोनाउन दोनों की बात कर रहा हूं मैं, ये नियरेस्ट सब्जेक्ट के अकॉर्डिंग लगेगा। नियरेस्ट सब्जेक्ट का मतलब ये निकल गया आपका कि जो पास में है। अगर इस पैटर्न पे लिखा गया है तो वर्ब और प्रोनाउन नियरेस्ट है, तो वर्ब और प्रोनाउन किसके अकॉर्डिंग नियरेस्ट क्या है आपका, सब्जेक्ट टू। तो मैं ये नहीं बोल रहा हूँ कि बाद वाले के हिसाब से लगेगा, मैं ये बोल रहा हूँ नियरेस्ट के हिसाब से। सेंटेंस अगर आपका अफर्मेटिव है तब तो यही रहेगा, तो यहाँ पे वर्ब और प्रोनाउन इसके हिसाब से लगेगा। लेकिन अगर ये इंट्रोगेटिव हो जाता तो जो वर्ब है वो पहले चला आता, तो नियरेस्ट क्या हो जाता आपका, ये सब्जेक्ट वन, तो इसके हिसाब से। तो यहाँ देखिए जरा, आइदर लिली और मीनू, ये और आ गया, मीनू है लड़की का नाम है, शुड हैव गॉन देयर, वहां उनको चले जाना चाहिए था, एंड शुड हैव प्लैकेटेड, और शांत करना चाहिए था। देयर तो आएगा नहीं वैसे भी, अब हमें यहाँ प्रोनाउन ही लगाना है। अब वो प्रोनाउन आपका हो सकता है ही फैमिली she family दोनों में से कोई एक, लेकिन हमें पता है कि यहाँ लड़की की बात हो रही है। जब लड़की की बात हो रही है यहाँ पे बिल्कुल सही राकेश, सही आंसर किया आप लोगों आपने, और शुभम आपने भी सही आंसर किया है। यहाँ पे देयर की जगह हिज नहीं होगा, यहाँ पे हर होगा। ठीक, आइए अब आगे बढ़ते हैं इसमें। Example number 16, 17, 18, neither he nor his friend. अच्छा फिर वही आ गया यहाँ पे, ये नॉर आ गया, तो जब नॉर आ ही गया यहाँ पर तो एक बात तो तय है कि सब्जेक्ट है। यहाँ पे जो ये वर्ब आया है नियरेस्ट, नियरेस्ट कौन है आपका, फ्रेंड है, तो फ्रेंड तो सिंगुलर है, तो वांट की जगह पे क्या बन जाएगा, ये वांट्स बन जाएगा। आगे नहीं देखेंगे अब हम। What about this one, either stenographer और बोथ द क्लर्क, फिर देखिए और आया है, बोथ द क्लर्क, क्लर्क्स आ गया, प्लूरल आ गया। अगर ये प्लूरल आ गया तो जाहिर सी बात है कि जो वर्ब है वो नियरेस्ट के हिसाब से लगेगा, तो ये वर्ब प्लूरल होना चाहिए, तो इसकी जगह पे क्या होना चाहिए, आर। अब देखिए यहां पर भी वही है, नॉर है, सीजर्स प्लूरल है, नाइफ सिंगुलर है। वर्ब किसके हिसाब से लगाएं, पास वाले के हिसाब से, बाद वाला नहीं, पास वाला। तो अगर पास वाला है तो ये तो प्लूरल है ही यहाँ पे, चलिए ठीक है, यहाँ कोई दिक्कत नहीं। जरा प्रोनाउन देख लेते हैं, यहाँ पे आगे इट आया हुआ है, it can cut the cloth, तो ये इट भी पास वाले के हिसाब से आया होगा, यानी scissors, scissors is considered plural noun, plural का प्लूरल नाउन हो गया। अगर वो प्लूरल है तो प्लूरल को रेफर करने के लिए क्या लगाएंगे, दे, यानी कि इसके पार्ट सी में एरर है। मुझे लगता है कि 16, 17, 18, आ, रानू किसका गड़बड़ कर दिया रानू ने, अच्छा इस बोलने नहीं रहेगा। आंसर करें आप लोग, ये समझ में आ गई सारी बातें। <clears throat> चलिए आगे बढ़ते हैं इसमें। अब ये हमारा एग्जाम्पल है, एग्जाम्पल नंबर 19, 20, 21। अब पढ़ें जरा इसे। क्वेश्चन नंबर 19 का आंसर करें। Raman, I and you should obey our teachers because he is our well wisher. अच्छा, मैं थोड़ा जो है इसका कुछ मुझे लगता है टाइपिंग एरर हो गया है, उसे मैं सुधारने की कोशिश करता हूँ। ये टीचर्स नहीं होगा, ये टीचर होगा। अब सेंटेंस सही है। अब करें आप लोग इसे, अब कर सकते हैं आंसर आप लोग इसका। राकेश समझे, आपको ये पता होना चाहिए कि जो ये जो सीक्वेंस है ना पर्सन का, ये सीक्वेंस, जैसे इसे कहा गया फर्स्ट पर्सन, इसे कहा गया सेकेंड पर्सन, और रमन या किसी का नाम जो होता है वो थर्ड पर्सन में आते हैं। बिल्कुल सही राकेश, आपका आंसर बिल्कुल सही है। फिर भी मैं इसे समझाना चाहूँगा। यार ये कितना ज़्यादा लिखे हैं आप, यू है, रमन है, आ, कुछ यू रमन है, अच्छा ठीक है। देखिए आ गया सीक्वेंस पर्सन का second person, third person, first person होगा। अगर कोई वर्क है, वर्क या तो वर्क इन जनरल है, इन जनरल मतलब कोई खराब काम नहीं किया गया, या फिर गुड वर्क है, अच्छा काम है। ये सीक्वेंस आपका 123 हो जाता है जब कोई मिस्टेक हो, कोई गलती किया हो आपने, या कोई अपॉलोजी हो, मिस्टेक हो गया, अपॉलोजी हो गया, <clears throat> या फिर कोई रॉन्ग डूइंग हो गई। 123 एक और केस में होता है when all persons are plural, when all persons are plural. तो ये याद रखिएगा आप लोग कि जो पर्सन्स होते हैं first person, second person, third person, आखिर इन्हें सेंटेंस में रखा जाए, अगर एक साथ सारे के सारे आ जाएं तो इनका सीक्वेंस क्या हो। तो इनका सीक्वेंस आप देखें कि 231 यानी कि second person, third person, first person भी हो सकता है अगर काम अच्छा हो या फिर वर्क इन जनरल हो। काम अगर खराब हो गया है, कोई गलती हो गई है, कोई माफी मांगने की बात कर रहा है, तो वहां पर सीक्वेंस आपका 123 हो जाएगा। काम अगर सारे के सारे पर्सन्स प्लूरल हैं तो काम अच्छा हो चाहे खराब हो, उनका सीक्वेंस हमेशा 123 ही होगा। अब यहाँ देखें, शुड ओबे, ओबे करने के बाद चलिए ना, यहाँ पे ओबे करना तो एक अच्छा काम है, तो सीक्वेंस क्या होना चाहिए अच्छे काम के लिए आपका, second person, third person, first person. Second person इसमें क्या है, you. Third person क्या है इसमें, रमन, एंड तो लगा हुआ है ही, रमन एंड I, ये बन गया आपका। और इधर आपको थोड़ा ध्यान देना है, ठीक है। आंसर वैसे आपने सही किया था। 20, यहाँ पे देखिए वही है, यू है, मिस्टर चड्डा है और आई है। जाहिर सी बात है कि एंड से जुड़े हैं तो तीनों मिल करके क्या बन जाएंगे, प्लूरल। आप लोगों के आंसर वैसे सही आए हुए हैं, खुशी ने कर दिया बीसवें का आंसर। जब ये प्लूरल है तो ये वांट जो लिखा है किसी भी वर्ब में एस या एस लगा देने से वर्ब सिंगुलर हो जाता है। तो चूंकि सब्जेक्ट प्लूरल है तो ये वांट्स नहीं होगा, ये क्या होना चाहिए, वांट, ये होना चाहिए वांट, ठीक है। चलिए आगे बढ़ते हैं और 15 मिनट की क्लास है, कम से कम maximum number of questions touch कर लें, क्योंकि दो ही क्लास हमें रखनी है प्रैक्टिस पे। अब क्योंकि अगर ज़्यादा समय देंगे एक ही टॉपिक पे तो फिर आगे हमारा कवर नहीं हो पाएगा। तो जैसे कि नाउन हो गया, प्रोनाउन हो गया, अब कल फिर प्रोनाउन की क्लास रखेंगे हम, अब परसों फिर रखेंगे एडजेक्टिव की, दो दिन एडजेक्टिव हो जाएगा, फिर दो दिन एडवर्ब हो जाएगा, या एडवर्ब एडजेक्टिव तो दो दिन में हो सकते हैं, दोनों मिक्स करके कर लेंगे क्वेश्चन हम लोग। आ, फिर वर्ब करेंगे और कंजंक्शन करेंगे, इनके क्वेश्चन हम जरूर करेंगे, वर्ब के और कंजंक्शन के, इनके क्वेश्चन आते हैं पेपर में। एक्टिव वॉइस पैसिव वॉइस चल ही रहा है, फिर तब तक ये 20 तारीख I think हो भी जाएगा, 20-22। फिर इसके बाद लगातार मिसलिनियस क्वेश्चन करेंगे जो प्रीवियस ईयर में सारे आए हुए हैं। ओके, यहाँ आइए, ही, you and I, ये आ गया कि थर्ड पर्सन, सेकंड पर्सन, ऐसा तो कोई सीक्वेंस होता नहीं है। कन्फेस आर क्राइम, यहाँ गलती को एक्सेप्ट करने की बात हुई है, एडमिट करने की बात हुई है, not accept, गलती को एडमिट करने की बात हुई है। अगर गलती की गई तो काम तो गड़बड़ हो गया, यानी सीक्वेंस क्या होना चाहिए, first person, second person, third person. तो फर्स्ट पर्सन क्या हो जाएगा, आई, सेकंड पर्सन क्या हो जाएगा, you, and third person क्या हो जाएगा, ही। तो यही प्रॉपर सीक्वेंस होगा। हाँ, 21 में 123 होगा। Anshika, I, you and he, 21 में बिल्कुल सही आंसर है अंशिका। अब मैं ये स्लाइड लेकर के आता हूं, 22 का आंसर करें आप लोग जल्दी से, जस्ट आंसर क्वेश्चन नंबर 22।
22 का आंसर करें आप लोग जल्दी से। हाँ जी, क्वेश्चन नंबर 22, गेट होगा क्या? चेक कर लेते हैं जरा। हाँ, you and ही लिखा है तो जनरली सीक्वेंस क्या होगा? 1 2 3 होता है या 2 3 1 होता है, जो आ जाएगा वो लगा लेंगे। सेकेंड पर्सन हो गया और ये थर्ड पर्सन हो गया, मान लेते हैं यही, यही दोनों आ गए, सेकेंड पर्सन थर्ड पर्सन, तो ठीक ही है। ऑलवेज गेट लेट, तो, तो, तो सब्जेक्ट हमारा प्लूरल हो गया तो यहाँ पे एस नहीं होगा, वर्ब भी प्लूरल फॉर्म में ही लिखा जाएगा। गेट्स के प्लेस पर होगा गेट। खुशी का भी आंसर सही है, राकेश का भी आंसर सही है। अब मैं चाहता हूं कि आप लोग एग्जाम्पल नंबर 23 का आंसर करें। अंशिका, आपने भी सही आंसर किया है। 23 का आंसर कर दें अब आप लोग। You and Mahak did your work very tremendously, ठीक है, यहाँ तो, तो सही है। तुमने और महक ने अपने काम को बहुत ही अच्छे तरीके से किया है। 23 का यू होगा, यू तो ठीक ही दिया है ना। 23 का यू, ये क्या आपने लिखा है? I think आप योर लिखना चाह रही थी। Your boss must have, अगर आप दोनों ने काम अच्छा किया इसलिए आप लोगों का जो बॉस है must have been pleased with us, वो हमसे क्यों खुश होगा? अगर काम आपने और आपके दोस्त ने अच्छा किया है तो आप दोनों का बॉस है तो खुश तो आपसे होगा। तो जाहिर सी बात है कि अस का यूज गलत है, सही लिखा है आपने आंसर, you ही होगा। खुशी, बहुत सही आंसर किया आपने। 24, this is your shirt which is very dirty and this is my which is very bright. करिए आंसर इसका, आंसर करें जल्दी से 24 का। क्वेश्चन नंबर 24 का आंसर करें। माइन, बिल्कुल सही बात। देखिए यहां दिया गया ये तुम्हारी शर्ट है और ये shirt which is very dirty, तुम्हारी शर्ट, तो this is my. आपको पता होना चाहिए माई, our, your, इनके साथ एक नाउन कंपलसरी होता है। तो अगर माई, our, his, हर लिखा है तो इनके बाद नाउन आना चाहिए। अगर नाउन नहीं आया है तो या तो नाउन लगाइए या my plus noun is equal to mine होता है। ऐसे आगे और भी है, our plus noun is equal to ours, your plus noun is equal to yours. ये आपको ध्यान देना है। तो इस सेंटेंस में माई तो आ गया, नाउन मिसिंग है। तो एक तरीका तो ये है कि या तो आप यहाँ नाउन लगा लें, और कौन सा नाउन लगाएं, यहाँ your shirt लिखा हुआ है तो यहाँ पर भी my shirt कर दें, लेकिन एक बार जब शर्ट आ चुका है दोबारा शर्ट लगा नहीं सकते, नाउन का रिपीटिशन होगा। So to avoid the repetition of a noun we use a pronoun. तो हमें यहाँ शर्ट नहीं लगाना, लेकिन एक ऐसा वर्ड लगाना है कि जो माई प्लस नाउन को रिप्लेस करे। तो माई प्लस नाउन को रिप्लेस करने वाला वर्ड क्या है, माइन है, तो हमने माइन लगा लिया यहाँ पर, हो गया। माई प्लस नाउन को रिप्लेस करने वाला जो, जो वर्ड है वो है माइन आपका। चलें, अच्छा है। एग्जाम्पल नंबर 25, 26, 27, इसका आंसर करें आप लोग। 25, 26, 27, everyone loves his country from the core of his heart and we love our. Answer करें, बिल्कुल सही आंसर है। एवरीवन क्या है आपका, सिंगुलर है। His nation है, everyone loves his nation, everyone के लिए हिज लगता है, ठीक है ये। एंड we आ गया, we love are. अब जैसे अभी कुछ देर पहले मैंने बताया ना कि आवर है तो एक नाउन चाहिए, तो या तो नाउन लगाएं, लेकिन नाउन तो आ ही चुका है ऑलरेडी एक बार यहाँ पे, तो नाउन के रिपीटिशन को हटाने के लिए हम लगाते हैं प्रोनाउन। तो ऐसा कौन सा वो वर्ड है जो our plus noun को रिप्लेस कर दे, तो वो है आपका आर्स। तो यहाँ पे आवर के प्लेस पे आर्स हो जाएगा। एग्जाम्पल नंबर 26 पे आ जाएं एक बार आप लोग। The staff of my, फिर देखिए यहाँ भी वही गड़बड़ है, माई तो आएगा नहीं, माई है तो नाउन चाहिए, नाउन तो है नहीं, अपने से नाउन नहीं लगाएंगे, तो इस माई की जगह पे क्या बना देंगे आप इसे, माइन। हाँ अंशिका आपका आंसर सही है। अब आइए 27 पे, 27 का आंसर आप लोग करेंगे, जल्दी से आंसर करें 27 का। हाँ गड़बड़ कर दिया मैंने, आर्टिकल the लगाया ना, the staff of mine are very lazy, they never, full stop, very lazy, they never complete work timely. क्या होना चाहिए यहाँ पे, माइन नहीं मी ही होना चाहिए। आगे आ जाइए यहाँ पे, एग्जाम्पल नंबर 27 क्या होगा, लेट की जगह पर हाँ ठीक है खुशी, बिल्कुल सही है। लेट के जगह पे लेट लेट लगा हुआ है तो एक ट्रांजिटिव वर्ब है। अगर ये एक ट्रांजिटिव वर्ब है तो यहाँ पे क्या होगा, आई होगा। ट्रांजिटिव वर्ब के बाद अगर प्रोनाउन आता है तो ऑब्जेक्ट हो जाएगा। ऑब्जेक्ट है तो क्या बन जाएगा, वो ऑब्जेक्टिव केस होगा। अगर वो ऑब्जेक्टिव केस बनेगा तो मी, आई की जगह क्या बन जाएगा, मी। आगे आइए, एग्जाम्पल नंबर 28 पे आ जाएं। One must not worry much about, हाँ एक बात समझिएगा आप लोग, इनडेफिनिट प्रोनाउन में एक होता है वन फैमिली, आप लोगों को पता होगा इसके बारे में। सब्जेक्ट होगा, इसका पॉजेसिव केस होगा और इसका सेल्फ प्रोनाउन वाला केस होगा, ठीक है। तो वन अगर आ गया सब्जेक्टिव केस तो पॉजेसिव वाला केस इसका वंस होगा, और जो सेल्फ प्रोनाउन वाला केस है वो क्या बन जाएगा, वन सेल्फ। तो इस सेंटेंस में से वन यहां आ चुका है, one must not worry. One का मतलब यहां पे हर एक बंदा, आप, हम सब। One must not worry much about his past नहीं, वंस पास्ट, मतलब किसी को भी अपने पास्ट को लेकर के बहुत चिंता करने की जरूरत नहीं है, ठीक है। वंस होगा, सही किया आंसर। वन, वन नहीं, वंस होगा वहां पर राकेश, वन वंस होगा। आगे, he expected you as powerful as them. हाँ अब ये बताइए जरा, ये गलत है कि सही? मैं ये एक्सपेक्ट करके ये प्रैक्टिस करा रहा हूं कि आप लोग जो है, जो बेसिक क्लासेस हैं कहीं ना कहीं पढ़े जरूर होंगे, एक आइडिया है, क्योंकि अभी बहुत ज़्यादा समझाने का समय नहीं है ना, तो एक ही एग्जाम्पल को समझाने में आधे घंटे लग जाएंगे। इसमें क्या होगा, मैं ये चाहता हूं कि आप इसका आंसर करें और आप इसका आंसर करते रहें, तब तक मैं कुछ समझाता हूं आपको। मैंने क्या एग्जाम्पल लिखा, I love you more than him. एक दूसरा लिखता हूं, I love you more than he. ये दो एग्जाम्पल हैं, समझ जाते हैं जल्दी से, समय नहीं वेस्ट करूंगा आपका मैं। इस सेंटेंस में I is the subject, love is the verb, चूंकि you has come right after the verb love, तो यहाँ पे ये ऑब्जेक्ट है और ये ऑब्जेक्टिव केस लिखा है तो ऑब्जेक्ट, यानी यहाँ पे जो कंपैरिजन किया गया है मोर देन, वो ऑब्जेक्ट का ऑब्जेक्ट से किया गया है। दूसरे वाले एग्जाम्पल की अगर मैं बात करूं तो I is the subject, love is the verb, ये बगल में लिखा है इसका तो ये ऑब्जेक्टिव केस ही माना जाएगा, ही लिखा है तो सब्जेक्टिव केस। यहाँ पे दो सब्जेक्ट हैं, इसका मतलब है कंपैरिजन यहाँ सब्जेक्ट का सब्जेक्ट के साथ किया गया। पहले वाले सेंटेंस का मतलब ये है, मैं तुमसे मोहब्बत करता हूँ, मैं उससे भी मोहब्बत करता हूँ।
सॉरी, मैं तुमसे मोहब्बत करता हूँ, मैं उससे ही मोहब्बत करता हूँ, लेकिन जितनी मोहब्बत उससे करता हूँ उससे ज़्यादा तुमसे करता हूँ। यानी यहाँ मोहब्बत करने वाला बंदा एक है, अब मोहब्बत जिनको किया जा रहा है वो दो हैं। तो, तो कहने का मतलब यह है कि मैं, मैं ही तुमसे ही मोहब्बत करता हूँ, मैं ही उससे ही मोहब्बत करता हूँ, लेकिन जितनी मोहब्बत उससे करता हूँ उससे ज़्यादा तुमको करता हूँ। देखिए यहाँ पे सीन कुछ अलग है, यहाँ मोहब्बत करने वाले दो लोग हैं। कितनी मोहब्बत है तुमसे जरा पास आके देखो, तो मैं तुमसे मोहब्बत करता हूँ, ही सब्जेक्ट है, तो ही भी तुमसे मोहब्बत करता है, तो दो लोग लड़ रहे हैं। मैं तुमसे मोहब्बत करता हूँ, वो भी तुमसे मोहब्बत करता है, मोहब्बत करने वाले दो हैं, मोहब्बत करवाने वाले एक हैं, तो ऑब्जेक्ट एक हो गया यहाँ पे, यानी डूअर दो हो गए, यानी कंपैरिजन तो सब्जेक्ट का है, लेकिन जितनी मोहब्बत वो करता है उससे ज़्यादा मोहब्बत मैं करता हूँ, तो यहाँ पे सब्जेक्ट, तो सही ये भी है आपका, सही दोनों है। तो एग्जाम्पल पर आ जाते हैं हम लोग। यहाँ दिया हुआ है ही सब्जेक्ट है, ये वर्ब है, ये ऑब्जेक्ट हो गया, एज पावरफुल एज देम, यानी कि उसने एक्सपेक्ट किया था कि जितने पावरफुल तुम हो उतना ही पावरफुल वो है, तो सेंटेंस सही है, नो एरर है इसमें, नो एरर, बिल्कुल सही खुशी, नो एरर है। खुशी के सारे आंसर सही निकल रहे हैं, यानी खुशी ने पढ़ाई बढ़िया से की है। ये सब्जेक्ट है, ये वर्ब है, ये ऑब्जेक्ट है, फिर आगे आएंगे फिर ऑब्जेक्ट आ गया यहाँ पे, यानी यहाँ पे भी जो कंपैरिजन है दो ऑब्जेक्ट्स का हुआ है, यानी मैं उससे नफरत करता हूँ, मैं उन लोगों से भी नफरत करता हूँ, लेकिन जितनी जितनी नफरत मैं उन लोगों से करता हूँ उससे ज़्यादा नफरत उससे करता हूँ, तो सही है, ये भी नो एरर ही है। एक एग्जाम्पल और देता हूँ, एक मिनट, यहाँ देखिए, he respected you more than I. अब आपको ये बताना है कि गलत है कि सही है। The given example on the screen, example number 31 is correct or incorrect, just comment your answers. इसका आंसर करें आप लोग जल्दी से। अब देखिए, he respected you more than I, he पहली बात तो कैपिटल होना चाहिए, ऐसे सब्जेक्ट है, वर्ब है, इसके बाद है तो ऑब्जेक्ट ही माना जाएगा यू, ये सब्जेक्ट है, यानी कि ही भी तुम्हारी रिस्पेक्ट किया, मैंने भी तुम्हारी रिस्पेक्ट किया, मैंने जितना किया उससे ज़्यादा ही नहीं किया, तो ये सेंटेंस में नो एरर है। यहाँ कंपैरिजन जो है सब्जेक्ट का सब्जेक्ट से हो गया। 31 में मी नहीं होगा, आई सही है खुशी, ऐसा हो सकता है ना, मी भी होता तब भी सही हो जाता, लेकिन मीनिंग बदल जाती कि उसने तुम्हारी रिस्पेक्ट की, उसने मेरी भी रिस्पेक्ट की, लेकिन उसने जितनी रिस्पेक्ट तुम्हारी की उससे ज़्यादा उसने मेरी रिस्पेक्ट की। यहाँ वाले का मतलब यह है कि दो लोगों ने रिस्पेक्ट किया किसी की, मतलब ही ने भी तुम्हारी मदद किया, मैंने भी तुम्हारी सॉरी रिस्पेक्ट किया, दोनों लोगों ने रिस्पेक्ट किया, लेकिन आय की तुलना में, मेरी तुलना में ही ने तुम्हारी रिस्पेक्ट ज़्यादा किया। आ जाइए एग्जाम्पल नंबर 32 पे आ जाएं अब आप।
Example number 32, I saw his eccentric, I saw that eccentric person. अच्छा ये आईज है ना, नाउन है, तो नाउन के साथ हम प्रोनाउन नहीं यूज करते, एडजेक्टिव यूज करते हैं। तो वो एडजेक्टिव क्या बनेगा आपका? Whose, whose eyes. What about this one? यानी ऑप्शन नंबर बी में एरर है इसमें। I have a car that give us unbelievable mileage of 40 kilometres per hour. इसको जरा बताएं क्या होगा। एग्जाम्पल नंबर 33, देखें ये जो हु होते हैं, विच होते हैं या दैट होते हैं, इनका नाम होता है रिलेटिव प्रोनाउन। अगर ये रिलेटिव प्रोनाउन होते हैं तो इनके पहले कोई ना कोई एक नाउन या कोई ना कोई एक प्रोनाउन आता है। इस नाउन या प्रोनाउन का जो नाम होता है वो नाम हम रखते हैं एंटीसीडेंट। अगर ये नाम इसका एंटीसीडेंट है तो वर्ब इसी के हिसाब से आएगा। तो यहाँ जो है रिलेटिव प्रोनाउन है, आकार सिंगुलर है, अगर ये सिंगुलर है तो यहाँ पे गिव नहीं होगा, गिव्स होगा। मुझे लगता है कि मैं समझा पाया आपको ये एग्जाम्पल। हाँ गिव्स, खुशी यादव बिल्कुल सही आंसर किया आपने, बिल्कुल सही आंसर है, आंसर गलत नहीं था आपका, गिव्स ही होगा। आगे अब आज के लिए बस यही तीन है, 34, 35, 36, यही तीन एग्जाम्पल अभी करेंगे, फिर कल मिलेंगे इसके आगे हम लोग। He said nothing which hurt you, but you are a frenzied person and does not believe anything easily. गलत हो गया, कोई बात नहीं राकेश, समटाइम्स it happens. आए देखते हैं, अभी नथिंग हो गया, समथिंग हो गया, मच हो गया, सेम हो गया, सो हो गया, और क्या हो गया आपका, सच हो गया, <clears throat> एनीथिंग, इनके साथ द लिटिल, द फ्यू, इनके साथ जो प्रोनाउन है वो दैट को प्रीफर किया जाता है। दैट, यहाँ विच की जगह पर रिलेटिव प्रोनाउन that होना चाहिए। किसी का आया था आंसर क्या ये वाला? क्या किसी ने ये आंसर किया? नहीं किया। आगे देखिए, the biscuits of Parle, Parle एक ब्रांड है, कंपनी का नाम है, ये बन गया पार्ले कंपनी के जो बिस्किट है वो ज्यादा स्वादिष्ट है, किसकी तुलना में? दूसरे कंपनी की तुलना में या दूसरी कंपनी की बिस्किट्स की तुलना में? तो जैसे यहाँ पे लिखा है द बिस्किट्स ऑफ पार्ले, तो अदर कंपनीज नहीं होगा, यहाँ पे होना चाहिए था दोज ऑफ अदर कंपनीज। ये क्या बनना चाहिए था? Those of other company. Those क्यों लगाया यहाँ पे? क्योंकि अदर कंपनीज की बिस्किट्स होने चाहिए, ऐसे होना चाहिए था सेंटेंस ये। The minute, Biscuits of other companies. तो चूंकि बिस्किट्स एक बार आ चुका है तो रिपीटिशन ऑफ नाउन जो है नहीं होना चाहिए, तो यहाँ पे द बिस्किट्स की जगह पे हमने क्या लगा दिया, दोज ऑफ। इसका आंसर अब आप, आप करेंगे 36। अभी हम लोग क्लास की जो शुरुआत हुई थी, जिस कॉन्सेप्ट से क्लास की शुरुआत हुई थी, ये उसी पे बेस्ड है और इसका आंसर आप ही करेंगे। और आज का लास्ट एग्जाम्पल यही है। आंसर करें जल्दी से इसका आप लोग। हाँ, दोज ऑफ अदर कंपनीज था, कंपनी नहीं था राकेश, में भी टाइपिंग एरर हो गया हो। देखिए मैं बताता हूँ, मिला है एरर किसी को? कितने भोले हैं आप लोग, बताइए। हाउ स्वीट ऑफ यू, जो पढ़ा हुआ है उसका आंसर भी नहीं कर पा रहे, इतना कठिन कठिन पढ़ लिया कि इजी वाला कर ही नहीं पाए। कौन इजी वाला कौन आंसर करेगा सर, हटाइए ब्लडी क्वेश्चन, इतने इजी क्वेश्चन हम लोगों को देते हैं आप। यहाँ देखिए कि ही और हिम ये दोनों सेम फैमिली के हैं, ये सब्जेक्ट है, ये ऑब्जेक्ट है। तो ही ने जो काम किया उसका प्रभाव उसी के ऊपर पड़ गया। बिल्कुल सही खुशी, अभी आंसर आया। तो हिम की जगह पे क्या बनेगा, ये हिमसेल्फ बनेगा, ठीक है। <clears throat> तो मुझे लगा कि आप लोगों को, मैं ये मान रहा हूँ कि क्लास समझ में आ रही है, आपके रिस्पांस भी काफ़ी अच्छे आ रहे हैं। खुशी, राकेश, आप लोग बहुत बढ़िया आंसर कर रहे हैं इसका, रानू। तो आगे प्रोनाउन वगैरह कहीं से पढ़ लीजिए अगर नहीं पढ़े हैं तो, अगर ऐसे सीजन में आप अपीयर होने जा रहे हैं तो हेल्पफुल होगा ये। कल फिर हम लोग मिलेंगे सुबह सवा आठ बजे। और अगर नॉन फाइनाइट वर्ब पढ़ने के इच्छुक आप हैं तो आप मिलिएगा सुबह में, अभी फिर, फिर एक दो घंटे के बाद सवा ग्यारह बजे। आप अगर क्लोज टेस्ट और पीके वाले से क्वेश्चंस को सॉल्व करना सीखना चाहते हैं तो मिलिएगा शाम को सवा चार बजे। एक्टिव वॉइस पैसिव वॉइस को बेसिक से पूरा कॉन्सेप्ट के साथ पढ़ना चाहते हैं तो मिलिएगा रात को सवा दस बजे। तो आज के लिए इतना ही। Thank you very much and thank you very much for watching. Bye bye.